नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है उड़ान ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे। आज हम देखेंगे छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा वर्ष 2012 से लेकर वर्ष 2019 तक पूछे गए प्रश्नों का विश्लेषण और हमारा टॉपिक है व्यंजन, आभूषण, वाद्ययंत्र, पेय पदार्थ, मुहावरे एवं लोकोक्तियां। और समझने का प्रयास करेंगे कि आगामी परीक्षाओं में इनसे किस प्रकार के प्रश्न पूछे जा सकते हैं और अब तक उनके आंसर क्या लिए गए हैं। चलिए देखते हैं पहला सवाल। हमारा पहला सवाल है, खिनवा शरीर के किस अंग में धारण किया जाता है? यह सवाल पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स 2019 में और इसका सही आंसर है कान में पहना जाता है। अगला सवाल देखिए, गोदना गोदने वाली अनुसूचित जनजाति कौन सी है? यह सवाल पूछा गया CGPSC प्रीलिम्स 2019 में। पहला विकल्प है ओझा, दूसरा है गदबा, तीसरा है नगेसिया, चौथा है खरिया और इसका सही आंसर है ओझा, जो कि गोंड की ही एक उपजाति के अंतर्गत शामिल है। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है, कब बबा मरही त कब बरा चुरही, इस लोकोक्ति का सही विकल्प कौन सा है? कब बबा मरही त कब बरा चुरही, इसका सही आंसर है कार्य की अनिश्चितता। मतलब अगर आप व्यापारी हैं तो आप इस प्रकार के शब्दों का इस्तेमाल करते हैं सामान्य तौर पे कि न जाने कब मेरा ये व्यापार सिद्ध होगा और कब मैं मुनाफा कमाऊंगा। या अगर प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो कौन जाने कब एग्जाम होगा, कब रिजल्ट आएगा और मैं अधिकारी बनूंगा। तो कब कब बाबा मरही तो कब बरा चुरही, इस प्रकार की लोकोक्ति का इस्तेमाल यहाँ पर किया जाता है। अगला सवाल देखिए, इनमें से कौन सा एक बर्तन नहीं है? छत्तीसगढ़ी में बर्तनों को अलग-अलग नाम से जाना जाता है। हमें बताना है इनमें से कौन सा एक बर्तन नहीं है और ये सवाल पूछा गया CGPSC प्रीलिम्स 2018 और इसका सही आंसर है घनौची। घनौची क्या है? एक बर्तन का नाम नहीं है। बाकी हड़िया, गुंडेरा और घनौची ये बर्तनों के नाम हैं। अगला सवाल देखिए, नानकुंटुरा बुलक बुलक के पार बांधे का तात्पर्य क्या है? ये सवाल पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स 2018 में। विकल्प है किसान, दूसरा है सुई धागा, तीसरा है कुदाल और चौथा है इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है सुई धागा। देखिए सुई धागा क्या होता है, इस प्रकार से सिलाई करते जाते हैं आप, तो जो सुई है वो नान कुंटूरा है, ठीक है, और वो पार बांधता मतलब सिलाई करते जाता है। चलिए अगला सवाल देखिए, पर्रा भर लाई अगास भर बगराई का तात्पर्य क्या है? ये एक मुहावरा है, अब इसका हमें उत्तर बताना है। तो पर्रा भर लाई अगास मां बगराई, इसका सही आंसर है तारा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, इनमें से कौन सा नाम एक भाजी का नहीं है?
यहां पर चार विकल्प दिया है, बताना इनमें से कौन सी भाजी नहीं है। यह सवाल CGPSC प्रीलिम्स 2018 में पूछा गया। देखिए, पहला है करमता भाजी, दूसरा है लाल भाजी, तीसरा है रमकेलिया, चौथा है अमारी। तो इसमें देखिए रमकेलिया भाजी नहीं है, क्योंकि रमकेलिया किसको बोलते हैं? छत्तीसगढ़ी में भिंडी को ही क्या बोलते हैं? रमकेलिया बोला जाता है। तो करमोता भाजी, लाल भाजी, अमारी भाजी, खट्टा भाजी, ठीक है, तो ये सब हम लोग जानते हैं इनको। चलिए अगला सवाल देखिए, अकुम एवं तोड़ी किस प्रकार का वाद्य है? अंकुम और तोड़ी, ये सवाल पूछा गया CGPSC प्रीलिम्स 2018 में। देखिए अंकुम जो वाद्य यंत्र है, आप लोग देखे होंगे, जब ककसार नृत्य का आयोजन होता है तो इस दौरान एक वाद्य यंत्र, विशेष प्रकार की तुरही, तुरही के जैसा एक वाद्य यंत्र होता है जिसे अंकुम कहा जाता है। इसकी ध्वनि भी कुछ शंख के जैसी कुछ कुछ होती है, ठीक है। तो ये जो है ये फूंक कर बजाया जाता है, ये दोनों ही क्या है, फूंक कर बजाए जाने वाले वाद्य यंत्र हैं। तो फूंक कर बजाए जाने वाद्य वाद्य यंत्र को क्या कहा जाता है? सुशीर वाद्य, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए, लज्जित होना का छत्तीसगढ़ी मुहावरा क्या है? अब लज्जित होना को छत्तीसगढ़ी में क्या कहते हैं, ये पूछा जा रहा है मुहावरे के रूप में। ये सवाल पूछा गया CGPSC प्रीलिम्स 2017 में। पहला है मूड़ी ठठाना, ठठाएंगे थोड़ी भाई। मूड़ी पटकना, पटकने की भी आवश्यकता नहीं है। मूड़ी गड़ियाना, बिल्कुल लज्जित होकर के आप सिर ऐसे झुका लेते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, मूड़ी ला गड़िया डारी से ऐसे। तो लज्जित होना का मतलब क्या है, मूड़ी गड़ियाना। मूड़ी खजवाना, खजवाते का जब कंफ्यूज होते हैं आप, ठीक है, तो ये अलग हो गया। सही आंसर क्या है, विकल्प सी। अगला सवाल देखिए, छत्तीसगढ़ी जनौला कारी गाय कलिंदर खाए, दुहते जाए पनहाते जाए, ठीक है, इसका आंसर क्या होगा? ये सवाल पूछा गया CGPSC प्रीलिम्स 2015 में। क्या बोल रहा है, कारी गाय कलिंदर खाए, दुहते जाए पनहाते जाए, ठीक है। देखिए पहला कलिंदर खाना, दूसरा जाता, तीसरा कुआं, चौथा गाय, पांचवा इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है कुआं। जब आप कुएं को झांकते हैं तो अंदर देखेंगे पूरा अंधेरा दिखाई देता है, और वहां से आप जितना पानी निकालेंगे वो क्या होता है, फिर से भरते जाता है, पनहाते जाता है। पनहाना मतलब वापस से वो फिल होते जाता है। जब आप गाय से या बकरे से, बकरियां, बकरी से दूध दूहते हैं तो दूध दूहते जाइए उधर वो अपने आप फिर से आते जाता है, आते जाता है एक समय तक, तो पनहाना वही होता है, फिर से वो वापस अपनी स्थिति में आ जाता है। तो ये कुआं जो है इसका सही आंसर होगा। चलिए अगला सवाल देखिए, लाखड़ी क्या है? CGPSC प्रीलिम्स 2014 में पूछा गया। पहला एक कीड़ा, कीड़ा नहीं है भाई। दूसरा संख्या, ये भी नहीं है। तीसरा एक दाल, बिल्कुल लाखड़ी क्या है, एक दलहन फसल है और ये एक दाल है। चलिए अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा आभूषण गला में पहनते हैं? गले में पहने जाने वाला आभूषण कौन सा है? देखिए ये ये सवाल पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स 2014 में। पहला विकल्प है ऐंठी, दूसरा है नांगमुरी, तीसरा है सुतिया, चौथा है तरकी, पांचवा है करधनी। देखिए ऐंठी पहनते हैं आप कलाई में, नांगबोरी बाजू में, सुतिया ये गले में पहना जाता है, ठीक है।
तरकी कान में, करधनी कमर में। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? सुतिया। अगला सवाल देखिए, नांगमोरी शरीर के किस अंग का आभूषण है? अभी मैंने पिछले सवाल में बताया कि नांगमोरी कहाँ पहनते हैं? बाजू में या भुजा में पहनते हैं। तो ये सवाल पूछा गया था CGPSC प्रीलिम्स 2014 में। चलिए अगला सवाल देखिए, परेशान करना के लिए छत्तीसगढ़ी में कौन सा मुहावरा है? परेशान करना के लिए ये सवाल पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स 2013 में। पहला पू-, पहला विकल्प है जी छुड़ाना, जी जुड़ाना, दूसरा है छाती छोलना, तीसरा है गोड़ किट-, किटकना, चौथा है, अ, आंसू ढारना और पांचवा है चुचुआ के रहना। तो इसका सही आंसर है छाती छोलना। परेशान करना मतलब छाती छोलना। ठीक है, अगला सवाल देखिए, तारे के लिए छत्तीसगढ़ी में जनौला पहेली क्या है? ये सवाल पूछा गया है CGPSC प्रीलिम्स 2012 में। तारे के लिए देखिए पहला क्या कह रहा है, पांच भाई के एके अंगना, दूसरा रात में गरु दिन में हरू, तीसरा है ज्यादा मीठा म कीरा पड़े, चौथा है पर्रा भर लाई गगन भर छाई, पांचवा है पूछे ले पानी पिए मुड़ी ल मुड़ी ह ललियाए। इसमें अगर हम तारे के लिए देखें तो तारे के लिए जो जनौला है वो है पर्रा भर लाई और गगन भर छाई। ठीक है, अब इसमें बाकी के भी बहुत सारे हैं, जैसे पूछी ले पानी पिए मुड़ी ह ललिया है, इसका मतलब है दिया, दिया और बाती, जो बत्ती होता है ना, देखेंगे आप ध्यान से तो इस प्रकार से दिया होता है, इसमें बत्ती लगा होता है, तो यहाँ से जल रहा होता है लौ, ठीक है, और यहाँ से ये क्या होता है, तेल चढ़ता है, तो उसका आंसर ये है। तो ऐसे बहुत सारे हैं, देख लीजिए। अगला सवाल देखते हैं, लज्जित होना के लिए छत्तीसगढ़ी मुहावरा क्या है? लज्जित होना के लिए, चलिए देखिए ये है CGPSC प्रीलिम्स 2012 का सवाल। पहला है चितले उतरना, दूसरा है छेरिया होना, तीसरा खटिया उसलना, चौथा लोटा धरना और पांचवा है दांत निपोरना। दांत ला निपोर दिस मतलब क्या हुआ, लज्जित हो गया। सही आंसर क्या होगा, विकल्प, विकल्प ई। चलिए अब देखिए बाकी का भी अलग अलग है, चितले उतरना, छेरिया होना, खटिया उसलना, लोटा धरना, ये सब अलग अलग इसका आंसर है। जैसे किसी का बीमार होना है, किसी का कोई मृत्यु कर जाता है तो उसको खटिया उसलना कहते हैं। तो ऐसे छेरिया होना मतलब तबीयत खराब हो जाना, तो इस प्रकार से अलग अलग आंसर है। अगला सवाल देखिए, छत्तीसगढ़ी में आभूषण पहुंची शरीर के किस अंग में पहनते हैं? ये स, ये, ये सवाल पूछा गया है राज्य वन सेवा भर्ती परीक्षा 2016 में। पहला विकल्प है हाथ, पैर, दूसरा है हाथ, तीसरा है गला, चौथा है कान, पांचवा इनमें से कोई नहीं। अब पहुंची ये पहना जाता है हाथ में, ठीक है। इस प्रकार से हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, विकल्प बी। चलिए अगला सवाल देखिए, जनजातियों में गोदना गोदने का कार्य कौन करते हैं?
तो देखिए ये सवाल पूछा गया सहायक संचालक प्रबंधक उद्योग परीक्षा 2016 और वैज्ञानिक अधिकारी परीक्षा 2018 में। पहला विकल्प है गदबा, दूसरा है बैगा, तीसरा है ओझा गोंड, चौथा है देवार और पांचवा इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ओझा गोंड जनजाति। गोंड की ही उप जनजाति के अंतर्गत आता है ओझा और ये लोग जनजातियों में गोदना गोदने का कार्य करते आ रहे हैं परंपरागत रूप से। अगला सवाल देखिए, गोदना शिल्पी किस जनजाति के होते हैं? जो गोदना शिल्पी होते हैं वो कौन सी जनजाति, जो गोदना गोदने का कार्य करते हैं उनको क्या कहते हैं? गोदना शिल्पी। उससे अलग अलग तरह के लोग डिजाइन तैयार करते हैं। ये सवाल पूछा गया है माइनिंग इंस्पेक्टर 2018 में। देखिए पहला विकल्प है देवार, दूसरा है गांडा, तीसरा है गदबा, चौथा है बैगा, पांचवा इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर है देवार जाति के होते हैं गोदना शिल्पी। अगला सवाल देखिए, अगला सवाल है निम्न में से कौन संगीत वाद्य नहीं है? संगीत वाद्य नहीं है। देखिए ये सवाल पूछा गया वाहन चालक भृत्य डाक रनर परीक्षा 2019। पहला विकल्प है ढोलक, दूसरा है बांसुरी, तीसरा है मंजीरा, चौथा है थाली। तो देखिए ढोलक, बांसुरी, मंजीरा ये सब क्या है? संगीत वाद्य हैं, लेकिन थाली जो है ये संगीत वाद्य नहीं है। ये कभी-कभी विशेष अवसरों पर आप पीट पीट के बजाते हैं, खासतौर से भूख लगता है या किसी के कहने पे। चलिए अगला सवाल देखिए, सुख के दिन आना का छत्तीसगढ़ी मुहावरा क्या है? सुख के दिन आना, ये सवाल पूछा गया है राज्य वन सेवा परीक्षा 2017 में। पहला विकल्प है दिन बहुरना, दूसरा है दिन पुरना, तीसरा है दिन नंदना, चौथा है दिन देखना और पांचवा इनमें से कोई नहीं। तो सुख के दिन आना के लिए जो छत्तीसगढ़ी मुहावरा है वो है दिन बहुरना। दिन बहुरना मतलब सुख के दिन आना। चलिए अगला सवाल देखिए, जब आइस बदरा खालिस्तान, सूरज मुंह तोपिस फरिया। अब ये सवाल पूछा गया है राज्य वन सेवा भर्ती परीक्षा 2016 में। देखिए पहला विकल्प है भैया, दूसरा है करिया, तीसरा है रिसिया, चौथा है छलिया, पांचवा इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा जब आइस बदरा करिया। क्या है? करिया मतलब काला। जब आइस बदरा करिया, सूरज मुंह थोपिस फरिया। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, आंखी पड़राना छत्तीसगढ़ी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? आंखी पड़राना, देखिए ये सवाल पूछा गया है युवा कल्याण भर्ती परीक्षा 2018। ठीक है, देखिए पहला क्या है? आंख फरकना, दूसरा है आंख पोंछना, तीसरा नजर भर देखना, चौथा है काना होना, पांचवा इनमें से कोई नहीं। तो आंख पंडराना का सही आंसर क्या है? काला होना, काना होना। ठीक है, काना जब होता है तो आंख पंडरा गई होकर, बुजुर्ग होते जाते हैं तो बोलते हैं वो पंडरा गई होकर आंख काना हो गए। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखिए, निम्न में से कौन सा दिशा का नाम नहीं है? यहाँ पर देखिए चार विकल्प दिए हैं, हमें बताना है इनमें से कौन सा किसी दिशा को नहीं बताता। ये परीक्षा सीएमओ 2019 में पूछा गया था। देखिए पहला है उगती। उगती बोलते हैं सूर्योदय वाले दिशा को, जिधर से सूर्योदय होता है पूर्व दिशा, पूर्व दिशा को ही क्या बोलते हैं? उगती, क्योंकि सूर्य उगता है इसलिए क्या बोलते हैं उसको? उगती।
इसका अपोजिट में देखेंगे तो लिखा है बुड़ती। बुड़ती मतलब जिधर सूर्य डूबता है, सूर्यास्त जिधर होता है उसको बोलते हैं बुड़ती, उगती बुड़ती। फिर क्या है? भंडार। भंडार कोना बोलते हैं उत्तर दिशा को, ठीक है, नॉर्थ साइड को क्या बोलते हैं? भंडार। और कमारी ये किसी दिशा का नाम नहीं है, ठीक है। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा? विकल्प बी। अगला सवाल देखिए, छत्तीसगढ़ी मुहावरा आई अरई लगना का अर्थ क्या है? क्या है अरई लगना? देखिए ये सवाल पूछा गया है सहायक संचालक योजना परीक्षा 2019 में। पहला है नुकसान पहुंचाना, दूसरा है लज्जित करना, तीसरा है हाथ धोकर पीछे पड़ जाना, चौथा है गाली गलौज करना। अरई लगना का क्या मतलब होता है? देखिए अरई ये वर्ड जनरली यूज होता है किसानों में। जब खेत में हल चलाते हैं तो आप देखेंगे हल के साथ एक छड़ी रखा रहता है किसान, छड़ी से या तो ऐसे पीटा जाता है या तो उसमें एक, एक किल लगा होता है, उसको ऐसे जब बैल के पीछे लगाया जाता है ऐसे तो उसको बोलते हैं अरई लगाना। उसको लगाएंगे तो बैल, बैल दौड़ने लगता है, ठीक है, चुभता है, चुभता है तो बैल दौड़ता है, ठीक है। तो वही है अरई लगना। अब, अब ऐसा कब होता है? जब आप उस बैल के पीछे हाथ धो के पड़ जाते हैं, तेरे को चलना ही है, चाहे कीचड़ है चाहे सूखा जमीन है चाहे जैसा भी है, तुम चलोगे तो खेत जुतेगा, ठीक है। तो अरई लगना का मतलब क्या है? हाथ धोकर पीछे पड़ जाना, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखिए। कई बार तो घर वाले भी अरई लगाते रहते हैं, पढ़ ले बेटा पढ़ ले रे, नौकरी लग जी ही, ठीक है, तो अरई लगाते हैं बार बार। तो इस प्रकार से हमने छत्तीसगढ़ राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा मुहावरे, लोकोक्तियां, आभूषण वाले टॉपिक से पूछे गए प्रश्नों का विश्लेषण देखा। धन्यवाद।